बर्थ सर्टिफिकर्ट किसी पर्षन के लिए बहुत ही इंपोटेंट होता है बर्थ सर्टिफिकर्ट से ही बच्चे के स्कूल में एडमिशन होती है और बर्थ सर्टिफिकर्ट से ही बहुत सार जो आईडी होती है वो बनती है अगर आपका बच्चे का जनम हस्पीटल में हुआ है तब आपके बच्चे का बट सोटिफिकटम नहीं हुआ नहीं हुआ तो उसको कईसे ओनलान अप्लाय करेंगे इसका पूरा प्र mean इस वीडियो में बताया हूँ सुवाज महीं इंजिनियर राजा और मैं आज को आपको इस वीडियो में पूरा प्रोस्टे बाइस बताया हूं किस तरही कर से आप बट सर्टिफिकर्ट के लिए ओनलान अप्लाइ करेंगे इस वीडियो में आप लास तक बने रहे हैं चलिए वीडियो को सुरू कर लेते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्टन में एक लिंक दिया गया हुआ जिस लिंक पर जाके आप यहां पर ड्रैक्टे इस पोटल पर ओपन हो सकते हैं आपको यह बट सर्टिफिकर्ट करने के लिए आपको इस पर एक अकाउंट बनाना पड़ेगा एकाउंट बनाने के लिए यहां अपर देख रहेंगे सिंपल जेनरल पावलिक्स चानप आप करना है के लिए आपको यूजर नेम डालना है जो भी आपका नाम हो इसका यहां इमेल अल्य डालना इसका इहां मोवाइल नमबर इसका डेट वबेंट में बच्च्चे कर जो यहां से कलेंडर साब उसको कर लेना इसको बाद यहां आपधा देख रहे हैं कि क्या चाहिए कि यहां डाल देजिएगा जिसका क्या डालने को यहां पर रेइस्टर कर देना देखिए यह आपका एकाउंट बन चुका है अपने एकाउंट को एक्टिवेट करने के लिए आपको इमेल आड़ी पर जाना यहां नहीं कर लेजिए इसका बाद यहां पर किलिक विजाकर आपने इसे एकाउन को एक्टिव कर लिट तो फिर आपको फ़र्म कर देना है तो आपको सुरू का क्याप्टर अक्षर फिर स्मॉल एस्पेशल करेक्टर इसका नमबर एक वन टू थी तो ऐसे करके आप एक कि आपको करना पर यहां करना पर यहां पर यहां कर लेना है इसको इस तरह से यहां को फिल्भ कर कर दे लिए और आपको आपको स्ट्सक्राइब करने जो देखें कि यह फोर्म आपका ऊपन होके आ चुका है यहां से अपना यह लगवेश चूच कर लेंगे जो भी लगवेश इसको फिलब करना चाहते हैं चलिए मैं इंग्लिस चूच कर लेता हूं इसे केंडरी लगवेश यहां पर हिंदिय डाल दीजिए अगर फॉर्म का को देख रहें कि इन्फ्लमेशन ओफ चाल्ड बच्चे का सुचना यहां पर देना पर हाँ यहां से इस कलेंडर में सब्सक्राइब बच्चा का डेट अब यहां से प्लिक चूच कर लिए बच्चा पूरू से महला जो भी है यहां से चूच कर लीजिए इसको यह बच्छे का ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं मगर मैं सज्जेस करूंगा कि आगर बच्चे का अगर नाम डेट डाल देंगे तो आपको बहुत ही अच्छा हुआ इसके बाद यहां पो देख रहे हैं कि प्लेस और बच्चा का जनम कहां हुआ था तो यहां से आपको चूच कर लेना है तो मैं आपको यहां पर टोमेटिक हो जाएगा इसको अपको यहां पर आ जाएगा इसको यहां पर आपको पी नमबर डाल देना है यहां आपको फादर का इन इफ्रमेशन देना जैसे यहां फादर का फास्ट नेम फादर का मिदल नेम फादर का नास्ट नेम इसके बाद यहां प मैं इंटर्ट किया देखिए यहां पर हैं ऑन्य फ्रों पर देंटिन गाली में चनुम्थ यहां पर उसका अधार नमबर है तो आधार नमर एबमेल आई-डी मुवायल नमबर सब्सथार ब्लोक नमब काउन मंबर डालना है इसके बाद यहां प्रेंद पोस्ट्ट पी। नाम रिखनेप इसके बाद इस्टिक यहां चूज कर लेना है इंडिया के तो इंडिया से बहुत हैं तो यहां पर आपको रखना आपको अगर आपको ट्रिक करके यहां पर फर्म को फिलप कर कर दिए तो यहां पर फिलब हो जाएगा इसके बाद यहां देख रहे हैं कि सूचना दाता इंफोर्मेशन जो दिए फोरम भर रहा है तो उसका इनफोर्मेशन यहां डालना है यहां पर नाम डालना है इसके बाद ऐसके बाद यहां पर इक्याम करते हैं यहां यहां पर न्युक्यां सब्सक्रण कर लिए यहां पर पादर क्या काम करते हैं सब्सक्राइब कий है या कोई हम करते हैं या पंखल चूछक कर सकते हैं इसका आप्ट यहां कि आप प्षूश मदर का एज्युकैसन किया कितना तक पराँ को बच्चे जो है वह कितने है और जो पैदा हुए है या मर गया है उसका डीटेल यहां फिलभ कर देना है और यहां सब अट्रेशन चूच कर लें में किसकी देख सेंगे बच्छे पैदा हुआ है इसके बाद यहां पर आपको देख रहाए कि दलेवरीमेचर क्या था नर्मल तो यहां पर आपको मताप पिता कोई एक आईडी प्रूफ यहां पर अप लोड करना पड़ेगा तो यहां ध्यान देने वाले बात यह है कि सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर सब कुछ ठीक है ठाक है फॉर्म सही है तो आपको यहां सिंपली समिट पर आपको यहां से आ चुका है इसके बाद यहां पर देख रहे हैं कि आपको यहां पर रिफरेंस नंबर भी यहां पर आपका दे चुका है जो इसको आपको कॉपी करके रख सकते हैं इसको यहां पर आप सिंपली यहां पर जाके डाउनलोड भी कर सकते हैं तो यहां पर आई ड यहां पर चुका है इसको आपने पर लिखा हुआ कि यह फॉर्म को प्रिंट करके अपने रइस्टर के पास जमा कर दीजिए और रइस्टर का एड्रेस भी यहां पर दिया गया है इसके बाद यहां से अपना यूजर आडिया पासबोर्ड याद रखिया अगर कभी भी आपक कर लिजिए लोगिन होने के बाद आप यहां पायाएंगे ऐसकी तो इस फॉर्म को निकाल के आपको प्रिंट निकाल के रेचेस्टर के बाद जमार करना पड़ेगा और आपको इस में कोई भी payment आपसे नहीं लिया जाएगा अगर आप 21 दिन के अंदर parfait में कर देतेएं तब आप से पैमेंट नहीं लिया जाएगा अगर आप 21 दिन में बाजमा करते हैं तो ा पो लेट भान देना परेगा अगर आप एक साल तक यह फोरम को झाल झाल